हेलो फ्रेंड्स मैं आपके दोस्त नायरा आपका स्वागत करती हूँ हमारी चैनल हेल्थ इस वेल्थ पर दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि बड़ती उम्र की महिलाओं को काफी जादा समस्याय होती है चरिया आज जानते हैं समस्यायों के बारे में जो अक्सर बड़ी उम्र की महिलाओं को होती है दोस्तों उम्र बढ़ने के साथ साथ इनसान का तजर्वा बढ़ता है लेकिन जैसे जैसे तजर्वे का भार बढ़ता चला जाता है शरीर के अंदर बिमारियों का घर भी बढ़ा होता चला जाता है पिर चाहे वो गुटनों का दर्द हो, सांस लेने में तकलीफ हो, बीपी की प्रॉब्लम हो या फिर कोई और प्रॉब्लम हो ये सारी ही चीज़े हमारे दर्वाजे पर दस्तक देने लगती है इसे लिए बड़ी उम्र के साथ साथ महिलाओं को स्पेशली काफी ज्यादा परिशानी होती है और ज्यादा तर प्रॉब्लम उनके गृटनों से ही शुरू होती है गृटनों में सुझन का आजाना या फिर गृटनों से चलना पाना ये सारी चीज़ें बहुत ज्यादा बड़ी हो जाती हैं जिसकी वज़े से महिलां को चलने फिरने में काफी ज्यादा परिशानी होती है आपने अक्सर देखा होगा कि बुज़र्ग महिलाएं अपने गुटनों का ओपरेशन कराती हैं केवर इसलिए ताकि वो चंद कदम अपने हिसाब से और बिना किसी की मदद के चल सके इसी के साल साल बीपी की प्रॉब्लम भी बहुत ज्यादा होती है किसी को लो बीपी होता है तो किसी को हाई बीपी होता है इसलिए अगर आप low BPA, high BPA से बचना चाहते हैं तो सबसे अची चीज ये ही होगी कि आप अपने खाने पर focus करें और नमक की मातरों को हमेशा आपने खाने के अंदर balance में रखें जरूरत से ज्यादा नमक याने की बिमारियों को दावत देना सो दोस्तों ये सारी बिमारियां बड़ी उम्री की महिलाओं को ज्यादा तर होती है और क्योंकि आप super woman है इसलिए आप बिमार नहीं हो सकती मेरी beauty और health से related वीडियो को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजिए तब तक के लिए मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजाज़त लेती हूँ